आज हम लोग बात करेंगे कोई भी कंपनी या कंसल्टेंसी फर्म पर जॉब के लिए apply करने के बाद interview का CAL क्यों नहीं आता है। तो इसके पीछे मुख्य तौर पर तीन वजह होती है। पहली वजह है सीवी यानी बायोडाटा। दोस्तों, आपके एबसेंट में आपका जो बायोडाटा है वो आपका आइडेंटिटी होता है, क्योंकि बायोडाटा देखकर एम्प्लॉयर अंदाज़ा लगा लेता है जो कैंडिडेट कैसा है। इसीलिए आप बायोडाटा को अच्छे से बनाए, यूनिक बनाए और प्रोफेशनल बनाए। अगर बायोडाटा आपका लंबा चौड़ा होगा तो एम्प्लॉयर के पास उतना समय नहीं होता है उसको देखने के लिए, इसीलिए आपका बायोडाटा शॉर्ट और प्रोफेशनल रखे। दूसरा चीज़ है कंटैक्ट। आप एक बार किसी भी कंपनी या कंसल्टेंसी फर्म पर apply करने के बाद आप कंटैक्ट बनाए, यानी उसके साथ कम्युनिकेट करें, क्योंकि सीवी भेजने के बाद अगर आप कांटेक्ट नहीं करेंगे तो कितने सारा सीवी जाता है, तो आपके बारे में उसको याद भी नहीं रहेगा और आपका जो प्रायोरिटी जॉब ढूंढने में है उसको ये भी पता नहीं चलेगा। इसीलिए अगर आप कांटेक्ट करेंगे तो आप उसको रिमाइंड भी कर पाएंगे और आपका इसमें चांस भी बढ़ेगा interview call आने का। तीसरी चीज़ है अपडेट। अगर आप किसी भी कंसल्टेंसी साइट पर जाकर अपना प्रोफाइल बनाते हैं या सीवी रजिस्टर कराते हैं तो इससे आपको बार-बार अपडेट भी कराना होगा। अगर आप अपडेट नहीं कराएंगे तो आपका प्रोबेबिलिटी बहुत घट जाएगी ऊपर लिस्ट में आने के लिए, क्योंकि कंसल्टेंसी साइट पे लाखों करोड़ों सीवी रहता है। जो ज़्यादा अपडेट कराएगा उसका चांस ज़्यादा बढ़ेगा ऊपर लिस्ट में आने के लिए। इसीलिए ये सलाह है, आप हर रोज़ एक बार या तो दो बार किसी भी तरह से अपडेट करें। और अपडेट करने का एक सरल उपाय भी है, आप सीवी में जाकर कोई भी एक फुटकी लगा ले या फुल स्टॉप लगा ले, उसके बाद अपडेट कर दे और दूसरी बार जाकर फिर उस फुल स्टॉप को हटा के फिर अपडेट कर दे। ऐसे अगर आप अपडेट करते रहेंगे तो आपका सीवी प्रायोरिटी लिस्ट में ऊपर तरफ आएगा, जिससे आपको interview call मिलना बहुत आसान हो जाएगी। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।